Hi everyone, welcome to Current Crunch. Start करते हैं हमारा आज का टॉपिक। आज हम डिस्कस करने वाले हैं green revolution and social change, ठीक है। फिर देखेंगे कहाँ तक हमारा ये आज वीडियो जो है वो कवर हो पाएगा। तो जो इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, पहले मैं उनके लिए बता दूं, मैं इसमें कोर्सेज लेके आ रही हूँ आपके यूपीएससी या स्टेट पीएससी sociology के लिए। हम इसमें अभी कवर कर रहे हैं nitin sangwan essential sociology, ठीक है। तो पेपर ए हमारा कंप्लीट हो गया है एंड पेपर बी जो है वो हम लेटेस्ट एडिशन से कवर कर रहे हैं। अगर आपको इस पेपर बी का पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना होगा, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो मैं आने वाले टाइम में इसमें इग्नो मटीरियल आपका जो sociology के रिलेटेड है, फाइन, एंड कुछ विजन आईएएस की जो चेक्ड आंसर कॉपीज होती हैं उनका वीडियो, प्लस आपके थिंकर्स का सेपरेट वीडियो एंड कुछ रिविजन सीरीज जो है इस पर लेके आऊंगी। अगर आप ये सब कुछ मिस नहीं करना चाहते हैं तो do like, share and subscribe to this channel. Comment से बताएं आपको वीडियोस कैसे लग रहे हैं। एंड अगर आपको मेरा काम पसंद आता है आप मुझे सुपर थैंक्स भेज सकते हैं, हार्ट के अंदर डॉलर वाला साइन जो आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। या अगर आप वॉलंटरली कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो आपको मेरी चैनल की यूपीआई आईडी जो है कमेंट सेक्शन में पिन की हुई मिल जाएगी, या आप मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देख सकते हैं, चैनल के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से भी आप वॉलंटरली कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का टॉपिक। तो ग्रीन रेवोल्यूशन होता क्या है? ये बेसिकली आपने इसमें क्या किया था ग्रीन रेवोल्यूशन में, हाई यील्डिंग वैरायटीज जो हैं जिनसे हमारा यील्ड, हमारी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो जाए, हाई यील्डिंग वैरायटीज किन की, स्टेबल क्रॉप्स की, ठीक है, वो इंट्रोड्यूस की गई थी। लेकिन इसमें आपको एक बात याद रखनी है, जो हाई यील्डिंग वैरायटीज हमने यूज़ करी थी इसमें हमें जो है फर्टिलाइजर्स का एक्सेस यूज़ करना पड़ा था, इसमें उनको पानी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत होता है तो इरिगेशन का भी यूज़ बहुत ज़्यादा करना पड़ा था, एंड पेस्टिसाइड्स। तो ये चीज़ें इनमें इंक्रीज हुई थी। इन सब चीज़ों से क्या होता था, आपका जो एग्रीकल्चरल आउटपुट है वो बूस्ट हो जाता था। तो high yielding variety seeds, high yielding variety seeds हम यूज़ करते थे, उससे हमारा जो आउटपुट है वो इंक्रीज हो गया, एग्रीकल्चर आउटपुट। लेकिन उसमें हमें फर्टिलाइजर्स ज़्यादा, पेस्टिसाइड्स ज़्यादा एंड जो इरिगेशन है वो काफ़ी ज़्यादा वाटर जो है वो डिमांड करते थे। तो ये इसका बेसिक था। ये लाया किन्ने था, नॉर्मन बार्लो इनको बोलते हैं, ठीक है, वो एक फेमस अमेरिकन एग्रोनॉमिस्ट थे नॉर्मन बार्लो। और इन्होंने पहले कहाँ इंट्रोड्यूस किया था इसको, मेक्सिको में नाइनटीन फोर्टीज़ फिफ्टीज़ में, फोर्टीज़ फिफ्टीज़ में, फाइन। तो इंडिया में जो ग्रीन ग्रीन रेवोल्यूशन है ये डिनोट करता है फेज इंडियन के एग्रेरियन हिस्ट्री में, जहाँ पे फूड ग्रेन प्रोडक्शन हमारी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गई थी एक शॉर्ट ड्यूरेशन में। लैंड रिफॉर्म्स जो थे वो इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स थे जो गवर्नमेंट ने लाए थे ताकि जो लैंड है वो इक्वली जो है उसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर सके और इनइक्वालिटी उस लेवल पे हम कर, कम कर सके। तो उसमें डिस्ट्रीब्यूशनल एस्पेक्ट ऑफ लैंड था, फाइन, लैंड को डिस्ट्रीब्यूट करना और एक सीलिंग सेट कर देना, उससे एक्स्ट्रा आप लैंड नहीं रख सकते हो। ग्रीन रेवोल्यूशन था, ये किसके लिए लाया गया था, प्रोडक्टिविटी जो है इंक्रीज करना, फूड प्रोडक्शन जो है उसका आउटपुट इंक्रीज करना ताकि फूड सिक्योरिटी बनी रहे हमारी कंट्री में, एंड इनकम ऑफ फार्मर्स जो है उसमें भी क्या मिले, उनको इंक्रीज देखने को मिले। लैंड रिफॉर्म्स ने सिर्फ एक लिमिटेड इम्पैक्ट डाला था रूरल सोसाइटी पे, क्योंकि उसमें आपने देखा फिर हिंदू अनडिवाइडेड फैमिलीज जो है उनने क्या किया था, जॉइंट से वो न्यूक्लियर सेटअप में आ गई थी, वो हमने सारा डिस्कस किया था लैंड रिफॉर्म्स में। तो कैसे फैमिली का स्ट्रक्चर उन्हें ब्रेक किया था एंड लैंड जो है सारी अपने पास रखी थी। एंड देन इसने भी सही से काम नहीं किया था लैंड रिफॉर्म्स ने, क्योंकि जो ऑफिशियल्स इसके लिए रिस्पॉन्सिबल थे वो कहीं ना कहीं बिग फार्मर्स वगैरह के साथ ऑलरेडी हैंड इन ग्लोव थे विद देम, तो उन्होंने जो है लैंड रिफॉर्म्स को सही से इम्प्लीमेंट नहीं किया था। जो ग्रीन रेवोल्यूशन लेकिन था नाइनटीन सिक्सटीज एंड सेवेंटीज़ का, इसने काफ़ी चेंजेस लेके आया था ये in the areas where it took place. हम इसके पॉजिटिव्स एंड नेगेटिव्स देखेंगे इस चैप्टर में, इस टॉपिक में, ठीक है जी। ये जो टर्म है ग्रीन रेवोल्यूशन, ये कौन लेके आया था? डॉक्टर विलियम गॉड। एंड जो, अ, ग्रीन रेवोल्यूशन स्ट्रैटेजी है was driven by the use of high yield variety seeds, fertilizers, irrigation and mechanized farming. That means mechanized farming भी इसमें थी। तो मैकेनाइज्ड फार्मिंग में क्या हुआ, आपको मशीन्स की ज़रूरत पड़ी, जैसे आपको ट्रैक्टर्स, टिलर्स, थ्रेशर वगैरह फील्ड में जो होते हैं, फाइन। एंड एक्सेसिव इरिगेशन की ज़रूरत पड़ी, आपको बहुत ज़्यादा फर्टिलाइजर्स जो है वो यूज़ करने पड़े। तो इसको सपोर्ट भी मिला था कैसे स्ट्रेंथन करके, क्रेडिट फैसिलिटीज़, लोन सब्सिडीज़ वगैरह प्रोवाइड करके। इसको इलेक्ट्रिफिकेशन की ज़रूरत थी, जो पंप चला सके जहाँ से वो वाटर जो है वो ले सके। एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने की ज़रूरत पड़ी थी। तो it was inspired by the success of the cropping experiment जो Latin American countries like Mexico and Asian countries like the Philippines में हुआ था। तो ये इसका थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन था। अब हम देखते हैं इंडिया में क्या किया इसने ग्रीन रेवोल्यूशन ने। ये इंट्रोड्यूस किया था नाइनटीन सिक्सटीज़ में ओनली इन दोज एरियाज जहाँ पे अश्योर्ड इरिगेशन है, क्योंकि सफिशिएंट वाटर जो है ये एक प्री रिक्विजिट था आपके ग्रीन रेवोल्यूशन के सक्सेस के लिए और इसके, अ, मेथड्स ऑफ कल्टिवेशन के लिए, ठीक है। तो it also targeted mainly at the wheat and rice growing areas, जैसे मैंने कहा high yielding variety of stable crops इसमें जो है वो इंट्रोड्यूस किया गया था। तो मेनली इसने, अ, मेनली टारगेट कौन किए गए थे, कौन से क्रॉप्स आपके, कौन से एरियाज जो आपके wheat and rice growing areas हैं, ठीक है। एज ए रिजल्ट इससे क्या हुआ कि only certain regions like Punjab, Haryana, western UP, coastal Andhra Pradesh and parts of Tamil Nadu जो है उनको बेनिफिट मिला था first wave of green revolution का, ठीक है। तो क्योंकि इसके कुछ कंडीशंस थे कि आप किन कंडीशंस के बेसिस पे ग्रीन रेवोल्यूशन को इंट्रोड्यूस कर सकते थे, तो कंट्री में सिर्फ कुछ ही स्टेट्स को इसका बेनिफिट देखने को मिला था। इम्पैक्ट आपको इसका इकोनॉमिक भी देखने को मिलेगा एंड सोशल भी देखने को मिलेगा, जो हम इस, अ, पूरे टॉपिक में पढ़ेंगे। इसने ट्रांसफॉर्म किया एक रिचुअल बेस्ड एग्रीकल्चर को एक मॉडर्न सेक्युलर प्रॉफिटेबल एक्टिविटी में। अभी तक एग्रीकल्चर जहाँ सिर्फ फूड कंजम्पशन से रिलेटेड था, अब हमने बात करने लगे कमर्शलाइजेशन की, ठीक है। अब जो प्रोड्यूस होता था एग्रीकल्चर से वो मार्केट में जाता था, तो इसीलिए जो second wave of green agriculture जो था, अ, second wave of green revolution, वो हाईली मार्केटाइजेशन और प्राइवेटाइजेशन, प्रॉफिटाइजेशन, उन सब चीज़ों से कहीं ना कहीं रिलेटेड था।
इसने rural affluence in many areas and also led to the industrial growth and self reliance in terms of agriculture equipment manufacturing. क्योंकि मैकेनाइज्ड फार्मिंग की हमें ज़रूरत पड़ी तो इस वजह से मैन्युफैक्चर वगैरह को भी इससे बूस्ट मिला। प्रोडक्टिविटी हमारी वीट एंड राइस की ऑलमोस्ट डबल हो गई, यहाँ पे कुछ डेटा है वो आप देख लेना। ग्रीन रेवोल्यूशन जो था also infuse scientific temper into Indian agriculture, क्योंकि अभी हमारी इंडियन एग्रीकल्चर ट्रेडिशनल नॉलेज पे ही जो है वो चल रही थी, ठीक है, आ, आ, इंडियन एग्रीकल्चर ट्रेडिशनल नॉलेज पे ही चल रहा था। लेकिन अब क्या हुआ, ग्रीन रेवोल्यूशन से साइंटिफिक टेम्पर आ गया इंडियन एग्रीकल्चर में। उसका क्या मतलब हुआ कि अब आप थोड़ा साइंटिफिक टेम्पर क्या होता है डेवलप करना, कि थोड़ा रैशनल हो जाते हो, आपका इंक्विजिटिव जो क्यूरियोसिटी होती है चीज़ों को लेके उसको आप सेटल करने की कोशिश करते हो एक रैशनल वे में, ठीक है। तो वो साइंस को इन्होंने टेक्नोलॉजी को कहाँ पे लेके आए, इंडियन एग्रीकल्चर में आपका green revolution. While it had enormous benefits, लेकिन इसके काफ़ी नेगेटिव सोशो इकोनॉमिक फॉलआउट्स भी थे जिनको काफ़ी सोशोलॉजिस्ट ने हाईलाइट किया है। इसके अनइक्वल बेनिफिट्स थे for various sections of farming class, ठीक है। तो सारे फार्मर्स को सेम बेनिफिट नहीं मिला, जो रिच फार्मर्स थे, मिडिल फार्मर्स थे, वो बेनिफिट ले सके, लेकिन जो लोअर तबके के थे वो बेचारे ना ज़मीन के रहे एंड वो लेबर बन गए, फिर लेबर बन के भी उनका गुजारा नहीं हो रहा था, ठीक है। तो इसका जो ये था, इसमें एक इनइक्वालिटी थी, इंट्रिंसिक इनइक्वालिटी थी इसमें, जिससे क्या हुआ, हर क्लास जो है वो इक्वल बेनिफिट्स नहीं ले पाए थे। प्राइमरीली आपके मीडियम एंड लार्ज फार्मर्स है, they were able to benefit, लेकिन क्योंकि जो न्यू टेक्नोलॉजी थी इट वाज कॉस्टली। मैंने कहा आपको मैकेनाइज फार्मिंग, नए फर्टिलाइजर्स, इनपुट जो है इसमें लगते थे आपके ये फर्टिलाइजर्स, ठीक है, एंड आपके पेस्टिसाइड्स वगैरह, ये सारी चीज़ें, इरिगेशन का इतना काम, एंड देन आपका इंफ्रास्ट्रक्चर वो सपोर्ट करना, आपकी जो न्यू टेक्नो अपने ट्रैक्टर्स वगैरह, ये सारी चीज़ें जो है वो खरीदना, थ्रेशर्स वगैरह, टिलर्स, ये सारी चीज़ें यूज़ करना, तो उनके लिए वो काफ़ी कॉस्टली पड़ा था। तो इसका इनपुट जो था वो उनके लिए काफ़ी महँगा था। Only those farmers who were able to produce a surplus for the market were able to reap benefit from the green revolution. क्योंकि अगर आप मार्केट के लिए प्रोड्यूस कर पा रहे हो तभी आपको एक्स्ट्रा प्रॉफिट मिलेगा, ठीक है। और जो कमर्शलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर इन चीज़ों से हुआ तो ही आप उनको उसका क्या है जो फ़ायदा है वो उठा सकते हो। Peasants failed to reap the benefits as they could produce just enough to meet their own needs. In the first phase of Green Revolution in 1960s and 70s, introduction of new technology led to the increasing inequality in the rural society. ठीक है, तो इससे ये बात क्लियर होती है कि फ़ायदा कौन ले सके, जो आपके मिडिल एंड लार्ज फार्मर्स थे वही फ़ायदा ले सके, क्योंकि जो इसके महँगे इनपुट्स इसमें यूज़ होते थे वो स्मॉल फार्मर्स जो है वो एफर्ट नहीं कर पाते थे। तो नेगेटिव्स में क्या आता है, इसकी जो इनइक्वालिटी थी, सोचा था कि इक्वालिटी लाएगी, इनकम बढ़ाएगी एंड ऑल दैट, लेकिन वो नहीं हो रहा था। अगर ग्राउंड लेवल पे आप इसके social and economic aspects analyse करोगे तो आपको पता चलेगा एक्चुअली में क्या हो रहा है, जो इनइक्वालिटी थी रूरल सोसाइटी में वो इंक्रीज हो रही थी, ठीक।
फिर देखते हैं, इट ऑल्सो आर्ग्यूड दैट जो ग्रीन रेवोल्यूशन है led to the displacement of tenant cultivators and rise in the agriculture labourers. अब देखो टेनेंट कल्टिवेटर्स क्या होते हैं, वो कौन है जिनको लैंड दी जाती है, वो उसी लैंड पे सारा काम करते हैं, फाइन, या काम करते हैं या लेबरर से काम करवाते हैं, वो लैंड के साथ काइंड ऑफ अटैच होते हैं, वो वहीं पे रहते हैं एंड उस लैंड की सारी देखभाल वगैरह भी करते हैं। एंड एग्रीकल्चर लेबरर्स होते हैं जो सीजनल आपके लैंड पे आएंगे, काम करेंगे एंड जाएंगे। तो अब जब इनको लगा, फार्मर्स वगैरह को लगा, जो बिग लैंड ओनर्स थे उनको लगा कि नहीं काफ़ी फ्रूटफुल एक्टिविटी है, तो उन्होंने टेनेंट कल्टिवेटर्स को बीच में से हटाया एंड खुद उस पर काम करवाना शुरू किया उन्होंने। वाया एग्रीकल्चर लेबर वगैरह अपॉइंट करते थे। एग्रीकल्चर लेबर जो है वो सीजनल होते हैं, वो ज़रूरी नहीं आपकी लैंड पे ही रहे उसकी देखभाल करें, वो सारा काम जो है लैंड ओनर्स ने अपने हाथ में लिया। तो जो बीच वाली कैटेगरी थी उसको वहां से हटाया, ठीक है। इससे क्या होगी, displacement of tenant cultivators. Land owners जो थे began to take back the land from the tenants और कल्टिवेट उसको करवाते थे डायरेक्टली, क्योंकि अब उनको टेनेंट कल्टिवेटर्स को भी कुछ पे नहीं करना पड़ता था। लैंड अब काफी ज्यादा प्रॉफिटेबल एक्टिविटी हो गई, तो वो खुद उन्होंने कंट्रोल जो है अपने हाथ में ले लिया। इससे क्या हो गया, जो रिच फार्मर्स थे they became better off and worsen the condition of landless and marginal holders. तो उन्होंने क्या किया, एक तो जो लैंडलेस थे उनकी कंडीशन इंप्रूव नहीं हो रही थी, एंड जिनके पास कम जमीन थी वो क्या करते थे, उनको लग रहा था कि एग्रीकल्चर प्रॉफिटेबल हो रहा है, बीइंग अ लेबर हम ज़्यादा कमा रहे हैं एज कंपेयर टू अगर हमारे पास छोटी सी ज़मीन रहेगी। वो अपनी ज़मीन बेचते थे एंड वो भी एज लेबरर्स काम करना शुरू हो गए। मेनी स्मॉल लैंड ओनर्स जो थे नॉन ग्रीन रेवोल्यूशन एरियाज के, वो ग्रीन रेवोल्यूशन एरिया में आ गए थे as labourers, as wages were high in prosperous regions. तो जहाँ पे एग्रीकल्चर काम अच्छा हो रहा है तो वहाँ पे वेजेस भी हाई उनको मिलती थी, तो अपने वो लैंड को बेच के वहाँ पे एज मजदूर काम करने चले जाते थे, ठीक है। तो इससे और एक चीज़ क्या हुई, वो नॉन ग्रीन रेवोल्यूशन एरिया से ग्रीन रेवोल्यूशन एरिया में चले गए काम करने, तो माइग्रेशन हो गई। जब माइग्रेशन हो गई तो माइग्रेशन के सोशल इम्पैक्ट काफ़ी होंगे। मोस्टली जो माइग्रेट करेंगे वो मेल मेंबर्स माइग्रेट करेंगे, तो सेक्स रेशियो जो है वो स्क्यूड हो गया, फीमेल्स बहुत ज़्यादा कम रह गई। तो वो सारी प्रॉब्लम्स जो है इसके साथ डेमोग्राफिक डिस्टॉर्शन डिस्टॉर्शन जो है वो ग्रीन रेवोल्यूशन के साथ हमें देखने को मिले माइग्रेशन की वजह से। इसका इम्पैक्ट कास्ट पे भी था, क्योंकि it led to the breakdown of traditional economic structure. Traditional economic structure हमारा क्या था, मेजरली जो आपकी सर्विस कास्ट थी वो जैसे पहले ट्रैक्टर्स टिलर्स वगैरह का टाइम नहीं था, वो सर्विस कास्ट ही वो सारे काम करती थी इनकी जगह, मशीन्स की जगह। तो वहाँ पे अब क्या हुआ, अब आपको मैकेनाइज्ड फार्मिंग आ गई तो आपको मशीनरी की ज़रूरत पड़ी, फाइन। तो जो सर्विस कास्ट थे उसको वहाँ से निकालना पड़ा, तो उनका जो इकोनॉमिक स्ट्रक्चर था इस वजह से वो डिस्टर्ब हो गया, ठीक है। The introduction of machinery like as such as tillers, tractors, threshers and harvesters वगैरह, इससे डिस्प्लेसमेंट हो गई सर्विस कास्ट ग्रुप की जो कैरी आउट करते थे दीज एग्रीकल्चर रिलेटेड एक्टिविटीज। तो ऑर्गेनिक लिंकेजेस जो थी of traditional systems like jajmani system broke down. तो जजमानी सिस्टम में क्या होता था, ये हमने टाइम टू टाइम मैंने आपको ये चीज़ बताई है। जजमानी सिस्टम में क्या होता था, एक आपका कामीन होता था एंड आपका यजमान होता था, जिसको जजमान या यजमान बोलते हैं, ठीक है। तो वो क्या करता था?
आपका जजमान होता था या यजमान, ये मोस्टली हाई कास्ट के होते थे एंड आपके कामीन जो सर्विंग कास्ट होती थी। तो सर्विंग कास्ट जो है वो जजमान को सर्व करते थे एंड इन रिटर्न वो उनको पे करते थे काइंड में ग्रेन्स वगैरह, ठीक है। तो जो यहाँ पे क्या हुआ, अब सर्विंग कास्ट जो है वो बीच में से हट गई, तो जो ये रिलेशन था, जजमानी सिस्टम था, ये खत्म हो गया and slowly it got replaced by your money economy, क्योंकि अब वेजेस पे काम होने लगा, ठीक है। Thus organic linkage of traditional system जो है वो भी ब्रोक डाउन एंड इससे क्या हुआ, अग्रेरियन अनरेस्ट हुआ, क्योंकि जब भी किसी चीज़ का एक स्ट्रक्चर बना होता है काफ़ी सालों से एंड उस स्ट्रक्चर में कुछ चेंजेस आना शुरू हो जाती हैं तो एक अनरेस्ट फॉलो होना इट इज़ क्वाइट ऑब्वियस। तो जो अग्रेरियन डोमिनेंट कास्ट है वो भी इमर्ज होना शुरू हो गए। अब जिनके पास पावर आ गया, जिनने थोड़ा सरप्लस जो है वो मैनेज किया, ठीक है, प्रॉफिटेबल एक्टिविटी में घुस गए, उनको प्रॉफिट मिला, तो ऑब्वियसली वो थोड़ा हाई क्लास के बन गए एंड उनके पास एक पावर भी आ गया, डोमिनेंस भी आ गई आ गई। इससे हमें नए rise of new classes and new interest groups भी देखने को मिले। नए इंटरेस्ट ग्रुप्स कैसे देखने को मिले, क्योंकि अब हमारे पास ग्रुप्स आएंगे जो डिमांड करेंगे गवर्नमेंट से हमें फ्री इलेक्ट्रिसिटी दे दो, ठीक है, जो वाटर की बात करेंगे, फ्री इलेक्ट्रिसिटी की बात करेंगे, हमारे पास ऐसे एसोसिएशंस बनेंगी। तो वही सारी चीज़ें जो हैं हमें आने वाले टाइम में ग्रीन रेवोल्यूशन के साथ देखने को मिली। It led to the development of notion of class interest as the agriculture produce came to the market in a big way, ठीक है, क्योंकि मार्केटाइजेशन हो गई तो ग्रेजुअली आपका क्लास इंटरेस्ट है वो भी जो है वो एलिमेंट आपके एग्रीकल्चर में भी आने लगा। जैसे हमने यहाँ पे देखा पेजेंट फार्मर एसोसिएशन आ गए, तो they demanded for the free electricity, water, MSP etcetera by acting as a various class interest groups, ठीक है। तो अब ये सारी चीज़ें वो डिमांड करने लगे, तो अकॉर्डिंगली आपके जो क्लास इंटरेस्ट है वो भी प्रमोट हो गए। पॉल ब्रास ने कहा also link the increased participation of the affluent farmer class to the success of green revolution, ठीक है। एफ्लुएंट फार्मर क्लास ने इसमें काफ़ी ज़्यादा पार्टिसिपेट किया, उसको उसकी वजह से भी ग्रीन रेवोल्यूशन जो है वो सक्सेसफुल रहा। आज farmer group of North India जो है they act as a powerful lobby. तो जो फार्मर ग्रुप है नॉर्थ इंडिया के बड़े बड़े फार्मर्स स्पेशली पंजाब हरियाणा में, वो बहुत ज़्यादा एक तो रिच हैं काफ़ी ज़्यादा एंड नो पावरफुल लॉबी भी एक्ट करते हैं। वो आपके इकोनॉमिकली भी काफ़ी स्ट्रांग है, वो पॉलिटिकली भी काफ़ी स्ट्रांग है, ठीक है, एंड उनका एक पावरफुल अपनी लॉबी बनी हुई है। सत्यदेव ने कहा सीड कॉरपोरेशंस जैसे हैं हरियाणा वगैरह में, they completely hijack they are completely hijacked by the dominant farmer farmers. तो सत्यदेव एक सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, ठीक है। उन्होंने क्या कहा है, जो सीड कॉरपोरेशन है हरियाणा के जो काम करते हैं like production, distribution and sales of seeds वगैरह, ठीक है, जो ये कॉरपोरेशंस हैं इसके मोस्टली कौन से मेंबर्स हैं जिनका पावर है इन कॉरपोरेशन, जिनका जिनके पास पावर है इन कॉरपोरेशंस का, वो आपके डोमिनेंट फार्मर्स हैं, ठीक है। तो कहने का क्या मतलब है, पावरफुल लॉबी जो है फार्मर्स की वो क्रिएट हो रही है इन सब चीज़ों की वजह से।
जो ग्रीन रेवोल्यूशन है इससे क्रॉपिंग पैटर्न भी चेंज हो गया एंड एग्रीकल्चर पैटर्न भी, क्योंकि एक सिग्निफिकेंट शिफ्ट हमें देखने को मिला from dry to wet irrigated cultivation, क्योंकि पानी की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत थी, along with changes in cropping pattern and types of crops grown. अब आप वो वाले क्रॉप ज़्यादा ग्रो कर रहे हो जो आप मार्केट में ले जाओगे और वहाँ से प्रॉफिट कमाओगे। तो जहाँ पे अपनी कंजम्पशन के लिए पहले जो बेचारे गरीब लोग अपनी कंजम्पशन के लिए ही ग्रो करते थे, अब वो एज लेबर काम कर रहे हैं, वो ग्रो कर रहे हैं कैश क्रॉप्स, स्पेशली आपका कॉटन, वो वो ग्रो कर रहे हैं, ठीक है। उससे क्या हो रहा है, अब वो किस पे डिपेंड करेंगे अपने खाने पीने के लिए, पैसों पे, क्योंकि वहाँ से जो मार्केट प्रॉफिट से उनको पैसा आएगा उस पैसों से वो चीज़ें खरीदेंगे जो पहले वो ग्रो करते थे। तो ये उनकी कंडीशन हो गई। क्रॉपिंग पैटर्न में चेंज आ गया। पहले क्या होता था, एक ही क्रॉप सिस्टम नहीं था, मल्टी क्रॉप सिस्टम था, ठीक है। मल्टी क्रॉप्स आप ग्रो करते थे कि अगर एक क्रॉप फेलियर हो गया एटलीस्ट रिस्क कवर करने के लिए आपके पास दूसरा क्रॉप है। उससे हम चेंज करके मोनोक्रॉपिंग में आ गए कि एक ही क्रॉप ग्रो कर रहे हो। अगर आप सिर्फ वीट ग्रो कर रहे हो एंड किसी रीजन की वजह से उसका फेलियर हो जाएगा तो रिस्क कवर करने के पास you have nothing to fall back on. या आप सिर्फ कैश क्रॉप ही कोई एक कॉटन ही ले लो, सिर्फ वो ग्रो कर रहे हो एंड किसी रीजन की वजह से, ठीक है, आपके सीजनल चेंज की वजह से, किसी भी वेरिएशन की वजह से वो अगर क्रॉप जो है वो फेलियर आपको फेस करना पड़ा तो आप कहाँ जाओगे, आपके पास रिस्क कवर करने के लिए दूसरा क्रॉप नहीं है। तो ये सारी चेंजेस जो है इसके साथ नेगेटिव चेंजेस आने लगी, ठीक है, वही यहाँ पे चीज़ लिखी हुई है। अनदर नेगेटिव आउटकम क्या था, वर्सनिंग रीजनल इनइक्वालिटी। जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा था, सिर्फ वो एरिया जहाँ पे एश्योर्ड इरिगेशन है उन्हीं को ही फायदा मिला था, बाकियों को उतना फायदा नहीं मिला था। Further as the supply increase prices dropped and it hit the farmers for dry areas hard. अच्छा, only some selected areas of few crops were benefited and only those areas with assured irrigation benefit, ठीक है। इससे क्या हो गया, जो डिवाइड था ड्राई एंड वेट एरियाज का वो और ज़्यादा वाइड हो गया। वाइड वेट एरिया जहाँ पे अच्छा खासा पानी होता था अवेलेबल इरिगेशन के लिए उनको फ़ायदा हुआ, एंड ड्राई एरिया जो है उनको काफ़ी नुकसान हुआ, ठीक है, उनको कोई फ़ायदा इस चीज़ का नहीं हो रहा था। तो improper implementation of land reforms coupled with unequal benefits of green revolution, ये सारी दोनों प्रॉब्लम्स जो हैं ये हमारा जो एग्रेरियन सिस्टम है सारा फेस कर रहा था। Farmers became more assertive and restive. इन सब चीज़ों की वजह से क्या हुआ, काफ़ी ज़्यादा जो है प्रोटेस्ट फार्मर्स के थ्रू आने लगे, एग्रेरियन प्रोटेस्ट, अग्रेरियन मूवमेंट्स भी जो है वो काफ़ी चली सेवनटीन, नाइनटीन सेवेंटीज़ एंड नाइनटीन एटीज़ में अगर देखने को मिली होंगी। तो बेसिकली वो यही फॉल आउट्स थे किसके, जो भी एनॉमलीज एसोसिएटेड थी विद ग्रीन रेवोल्यूशन, ठीक है। तो फार्मर्स अब असर्टिव रेस्टिव हो गए, दैट मीन्स वो प्रोटेस्ट करने लगे, farmer movements, agrarian movements launch करने लगे, क्योंकि एक तो फायदा नहीं हो रहा था, इनइक्वालिटी बढ़ रही थी, रीजनल डिस्पैरिटी थी, वेट एंड ड्राई एरियाज में डिस्पैरिटी थी, ठीक है, जो टेनेंट कल्टिवेटर्स थे उनको डिस्प्लेस किया गया था। ये सारी जो प्रॉब्लम्स हैं ये फिर मिला के इसने फाइनली क्या किया, किस रूप में सामने आई, प्रोटेस्ट के, मूवमेंट्स वगैरह के, ठीक है, जो हमने सोशल मूवमेंट्स में थोड़ा बहुत हमें आगे चैप्टर है उसमें हम ये चीज़ें और देखेंगे। इंडियन फार्मर्स जो थे were cultivating land for centuries. अच्छा, और एक क्या था, जो इंडियन फार्मर्स हैं लैंड तो पहले से कल्टिवेट कर रहे थे, तो उनके पास ट्रेडिशनल नॉलेज थी, इंडिजिनस नॉलेज थी एग्रीकल्चर की, लेकिन वो सारी जो, अ, नॉलेजेस हैं बाद में वो किसी काम के नहीं आए, दे वर बीइंग लॉस्ट, क्योंकि hybrid high yielding and genetically modified varieties of seeds जो है वो प्रमोट हो गई as more productive and scientific. तो जो ट्रेडिशनल नॉलेज का हमारे पास खजाना था वो भी खत्म हो गया, ठीक है, वो भी इसका एक ये है ड्रॉबैक है। एंड मेल चाइल्ड की प्रेफरेंस बढ़ गई क्योंकि लैंड के साथ अब वैल्यू, लैंड अब प्रॉफिट दे रहा है, लैंड के साथ आप बेटे को एसोसिएट करते हो क्योंकि बेटे के पास प्रॉपर्टी जाती है, तो पेट्रियार्की भी इस, इससे चीज से क्या हो गई, और ज्यादा इंक्रीज हो गई। अगर आप ऐसे ऐसे करके पॉइंट लिखोगे तो क्या हो जाएगा, आपका जो आंसर है वो वेरियस डायमेंशंस को कवर करेगा, ठीक। Nivedita Menon finds out that green revolution जो है it has given a way to feminization of poverty and intensification of patriarchy and widening of the demographic divide. तो फेमिनाइजेशन ऑफ पॉवर्टी क्या होता है, जैसे आपकी जो पॉवर्टी है वो फीमेल्स में ज्यादा देखने को मिलती है as compare to males, fine. तो ये हमें एक चीज भी बताता है कि जेंडर एंड पॉवर्टी का भी एक रिलेशन है। तो ये चीज किसने पॉइंट आउट की थी, निवेदिता मेनन ने, कि ग्रीन रेवोल्यूशन से ये भी हो गया क्योंकि लैंड के तब प्रॉफिट सारा हो गया अटैच लैंड के साथ, लैंड और किसकी होती है, लड़के की होती है, तो फिर गरीबी में कौन रह गई, लड़की ही रह गई, ठीक है। एंड इंटेंसिफिकेशन ऑफ पेट्रियार्की, क्योंकि मेल चाइल्ड का अगेन प्रेफरेंस जो है वो बढ़ना शुरू हो गया एंड डेमोग्राफिक डिवाइड जो है हमारा मेल फीमेल का ये और ज्यादा वाइड होने लगा। ग्रीन रेवोल्यूशन जो है, देखो ऐसे करके आंसर आप वेरियस डायमेंशन से कवर करोगे, इसीलिए मैं आपको एक एक जो की टर्म है, कीवर्ड है, वो एक्सप्लेन करने की कोशिश करती हूँ ताकि आप किसी चीज में कंफ्यूज ना रहो। ग्रीन रेवोल्यूशन जो है इसने चेंज किया mode of production of Indian agriculture में, इसको कैपिटलिस्टिक ओरिएंटेड बनाया इंडियन एग्रीकल्चर को, ठीक है। जहां इंडियन एग्रीकल्चर जो है लैंड के साथ काफी ज्यादा वैल्यू एसोसिएटेड होती थी, लैंड के साथ फेस्टिवल सेलिब्रेट होते हैं, ठीक है, लैंड को एक रिलीजियस, अ, इंपॉर्टेंस भी दी जाती है कई एरियाज में इंडिया के। अब वही लैंड जहां से आपको अन्न मिलता था आप उसको उस लेवल पे देखते थे, अब वो एक मार्केट, मार्केट में चला गया वो लैंड, ठीक है, उसकी मार्केटाइजेशन हो गई। कैपिटलिस्टिक ओरिएंटेशन दैट मीन्स आप उस लैंड को अब एज वो अन्न आपको देने वाली चीज नहीं मिली, वो लैंड को आप एज प्रॉफिट देखोगे जो आपको प्रॉफिट देगी, ठीक है। लेकिन अनलाइक इन वेस्ट जो एग्रीकल्चर इन इंडिया है it has become an expensive business, क्योंकि सारे जो इनपुट्स हैं आपको वो मार्केट से लेने पड़ेंगे and uncertainty in the sector is still very high, ठीक है। तो इनपुट्स काफ़ी महंगे हैं, फर्टिलाइजर्स वगैरह जो उसमें यूज होते हैं, पेस्टिसाइड्स वो काफ़ी कॉस्टली होते हैं, इरिगेशन के लिए जो आपको प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए वो भी सेटअप करना काफ़ी कॉस्टली होगा। तो हमारे लिए क्या हो गया, इनपुट्स काफ़ी महंगे हो गए एंड आउटपुट आपको वैसा मिलेगा कि नहीं, वो भी काफ़ी जो है, अ, अनसर्टेनिटी उसमें भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती थी, क्योंकि कहीं ना कहीं इरिगेशन आपका किस पे डिपेंड करेगा, आपके मानसून पे, ग्राउंड वाटर को आप कितना एक्सट्रैक्ट करोगे, करते जाओगे करते जाओगे, वो भी आपके एनवायरनमेंट के लिए प्रॉब्लमेटिक होगा, ठीक है। इसलिए जो प्रोडक्टिव इसमें जो अनसर्टेनिटी है वो हमेशा देखने को हमें ज़्यादा ही मिलती है। इसकी वजह से एग्रीकल्चर इंडिया में क्या बोला जाता है, रिस्की फिनोमेना फॉर फार्मर्स।
Excessive ground water usage and excessive use of fertiliser जो है कंटामिनेटेड ग्राउंड वाटर, ठीक है। आप ज़्यादा जितना ग्राउंड वाटर आप निकालोगे एंड फर्टिलाइजर्स आप जितने ज़्यादा यूज़ करोगे, आपका ग्राउंड वाटर उतना ही कंटामिनेट होगा। फर्टिलाइजर्स बाद में क्या करते हैं, ये सीपन करते हैं जितने आपने यूज़ किए, ठीक है, बाकी जो बारिश से वो रन ऑफ हो जाता है फर्टिलाइजर्स का, वो वाटर बॉडीज में चला जाता है, वहाँ से आपका वाटर ये हो जाता है, स्पॉइल हो जाता है। सॉइल में आप एक्सेसिव फर्टिलाइजर्स डालते हो, वो सॉइल जो होगी वो स्पॉइल हो जाएगी। बाद में लीच करते हैं या सीपन करते हैं, ये फर्टिलाइजर्स ग्राउंड वाटर में जाते हैं, ग्राउंड वाटर आपका स्पॉइल हो जाता है। तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं वाटर लॉगिंग की and salinity other problems. Water logging, जैसे आप कहीं आपने इरिगेशन आपको ज़्यादा ज़रूरत है तो आप पानी बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो, तो वो एरिया वाटर लॉग्ड हो जाता है ना, पानी जमा हो जाता है उस सॉइल में, तो वो पानी क्या हो जाएगा, वो अल्टीमेटली इवेपोरेट हो जाएगा, तो पीछे क्या रह जाएगा वहाँ पे सॉल्ट कंटेंट, तो वहाँ पे सैलिनिटी काफ़ी ज़्यादा उस सॉइल में देखने को मिलती है, जिसका अगेन आपके एनवायरनमेंट पे, आपकी प्रोडक्टिविटी पे फाइनली जो है वो असर देखने को मिलेगा। यूज ऑफ पेस्टिसाइड जो है led to the loss of endemic varieties of farm friendly insects and birds. हमारे इसमें कुछ बर्ड्स एंड इंसेक्ट्स होते हैं जो फार्म फ्रेंडली भी होते हैं, और ज़्यादा पेस्टिसाइड्स वगैरह यूज़ करने से वो स्पीशीज़ भी जो हमारी ख़त्म होने लगी। फाइन, यहाँ पे कोई रिसर्चेस में बताया गया था कि पंजाब के कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में केमिकल रेडिएशन बायोलॉजिकल टॉक्सिसिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा है एंड वो इन्हीं एक्सेसिव यूज ऑफ फर्टिलाइजर्स वगैरह से हुआ है। जो अल्टीमेट आउटकम है ग्रीन रेवोल्यूशन का was a process of differentiation. Differentiation क्यों हुई? क्योंकि अमीर जो है वो अमीर हो गया हर चीज़ के, जैसे कोऑपरेटिव्स में भी हमने देखा अमीरों को फ़ायदा मिला, हर इसमें हम देखते हैं चीज़ों में। इवन आप अगर एक ग्राउंड लेवल पे भी आपने ऑब्जर्व किया होगा, जैसे गवर्नमेंट हमें बीपीएल सर्टिफिकेट्स देती है, बिलो पॉवर्टी लाइन, तो काफ़ी ऐसे फेक, मतलब जो अच्छी फैमिलीज हैं जो अबव पॉवर्टी लाइन पे आती है उनके पास भी बीपीएल कार्ड होता है। ईडब्ल्यूएस देख लो, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, अगर आज गवर्नमेंट कुछ ऐसा करे फेक सर्टिफिकेट निकालने के लिए, आई एम श्योर उसमें से सिक्सटी सेवेंटी परसेंट जो है वो फेक सर्टिफिकेट्स ही इशू हुई हैं, हुई होंगी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है, जो फ़ायदा उठा सकता है, जो थोड़े अपर क्लास का आता है, वो गरीब का हक जहाँ पे भी देखे मारने की कोशिश करता है। तो इसमें भी यही हुआ, रिच जो थे वो रिच हो गए एंड पुअर जो थे वो पुअर हो गए। एंड जिनको एक्चुअली फ़ायदा होना चाहिए था, जिनके लिए चेंजेस लाई जाती हैं, जैसे बीपीएल, ईडब्ल्यूएस वगैरह, जिनके लिए चेंजेस लाई जाती हैं उनको उतना फ़ायदा नहीं पहुंचता है। इट शुड नोटेड कि employment and wage of the agriculture workers did increase in many areas, लेकिन जो डिमांड ऑफ लेबर है वो भी इंक्रीज हो गया because the demand of labour also increase, तो इनकी वेजेस वगैरह भी बढ़ गई, लेकिन वो एक शॉर्ट टर्म फिनोमिना था। Rising price and shift in the mode of payment of agriculture workers from payment to cash actually worsen the economic condition of the most rural workers. क्यों कैश पे करने लगे, अब जो ग्रेन्स उनको सीधे मिलते थे और वो कंज्यूम करते थे, वो कैश उनको मिला तो वो जाके मार्केट से जाके खरीदेंगे। तो यहाँ पे वो इन्फ्लेशन वाला कॉन्सेप्ट भी आ गया, जितने उनको पैसे मिल रहे हैं वो पैसे में क्या सारा उनको वो मटेरियल मार्केट से मिल रहा है कि नहीं। एंड जब उनके हाथ में पैसा है, वो पैसा सिर्फ नेसेसिटीज पे नहीं खर्च करते हैं, वो पैसा बच्चों की शादियां करनी है, एजुकेशन है, हेल्थ है, उसमें भी खर्च हो जाता है, ठीक है। तो जो बेसिक मिनिमम रिक्वायरमेंट है उनकी बॉडी की, एटलीस्ट वो फुलफिल हो रही है कि नहीं, उस वो चीज़ पे भी काफ़ी ज़्यादा सवाल उठे थे।
Hanumanthan Rao and World Bank, uh, Hanumantha Rao and World Bank report show there has been improvement in the food security of the nation. अब कुछ पॉजिटिव देख लेते हैं, नेगेटिव हमने काफ़ी बात की। डेवलपमेंट हुई है of around five to ten million additional direct और इनडायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट की। रूरल रूरल माइग्रेशन, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रख लेना पॉजिटिव इसका, क्योंकि मैंने कहा माइग्रेशन एक तो नेगेटिव भी है, लेकिन माइग्रेशन पॉजिटिव भी हुई थोड़ा ना, रूरल रूरल आप नॉन ग्रीन रेवोल्यूशन एरिया से ग्रीन रेवोल्यूशन एरिया में चले गए तो कोई ना कोई बर्डन जो था कुछ एरियाज का वो कम हुआ, ठीक है, तो ये माइग्रेशन से फायदा हुआ। और कई केसेस में सिटीज़ के भी आधे माइग्रेट करने लगे जो वहाँ पे चले गए थे ढूँढने के लिए अपना काम, लेबर्स, वो भी किन्हीं कुछ केसेस में वापस गाँव आ गए, ठीक है, तो वो भी एक फ़ायदा हुआ। It reduce dependency of India on foreign programs like P L four eighty. जो पी एल फोर एटी है that is your public law four eighty, USA का प्रोग्राम था ये। ये बेसिकली क्या करता था, फूड एड प्रोवाइड करता था डेवलपिंग कंट्रीज को, जहाँ पे फूड फूड इनसिक्योरिटीज वगैरह जो कंट्री फेस करती थी या फूड शॉर्टेज, उनको फूड एड प्रोवाइड करता था। तो एड प्रोवाइड करने का मतलब भी क्या होता है कि आप अपना हवाले कर देते हो, समर्पित कर देते हो उस कंट्री को जो आपको एड दे रही है, तो कहीं ना कहीं वो आपकी सॉवरेनिटी पे भी खतरा है, ठीक है, क्योंकि जहाँ से आपको फूड एड आ रहा है वो फिर बाद में आपके, उनका सिर्फ कोई सोशल वेलफेयर का काम तो नहीं है यूएस का, उनको फिर बाद में इंटरफेरेंस चाहिए आपकी अंदर की पॉलिसीज के साथ, ठीक है, और फिर आप उनको मना भी नहीं कर सकते हो क्योंकि वो आपको एड्स प्रोवाइड कर रहे हैं, जो हाल पाकिस्तान का हुआ, ठीक है। तो इससे क्या हुआ ग्रीन रेवोल्यूशन से, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Programmes like P L four eighty पे हमारी डिपेंडेंसी जो है वो कम हो गई एंड हमारी सॉवरेनिटी को भी कॉम्प्रोमाइज होने से इसने बचाया। Green revolution has been successful in curbing the menace of famines which so frequent in the decades prior to green revolution, ठीक है। तो ये फेमाइंस वाला पॉइंट भी इसके पॉजिटिव्स में याद रखोगे आप। एक मिनट, आपको शायद विजिबल नहीं है यहाँ से पूरा। हम्म, तो फेमाइंस वाला पॉइंट यहाँ से आप देखोगे। The green revolution was considerably successful in ensuring food security and agriculture surplus वगैरह, ठीक है, ये सारी चीज़ें हो गई। फूड सिक्योरिटी, एग्रीकल्चर सरप्लस मतलब एक्स्ट्रा प्रोड्यूस होने लगे तो प्रॉफिट वगैरह जनरेट हुआ वहाँ से। फेमाइंस हमारे जो है वो हमारे ये हो गए, उनको कर्ब किया गया। एंड सब्सिडाइज फूड ग्रेन्स जो है वो भी अवेलेबल करवाने लगे अब। एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम भी हमारा एफिशिएंट हो गया। वो कैसे हो गया एफिशिएंट? क्योंकि हमारे पास सब्सिडीज, सब्सिडाइज फूड ग्रेन्स आ गए कम रेट पे, तो उनको डिस्ट्रीब्यूशन के लिए पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम ने भी अच्छा खासा काम किया। कॉम्प्लीमेंट करने के लिए एफर्ट को गवर्नमेंट ने लॉन्च किए और सारे प्रोग्राम, जैसे command area development programme improve करने के लिए इरिगेशन फैसिलिटीज। तो यहाँ पे बस डेटा रिलेटेड है, ये आप देखोगे कि स्टेट ने कैसा किया। Change in cropping pattern that started in these areas in 1967 onward continue in years to come with relatively encouraging results. ठीक है, तो ये पॉजिटिव ही है। Benefits of green revolution spread unevenly due to specific requirement of the seed varieties. ठीक है, जैसे आपको सीड वैरायटीज के लिए वैसी रिक्वायरमेंट चाहिए, पानी उतना चाहिए, तो आप क्या कर सकते हो, ड्राई लैंड फार्मिंग नहीं कर सकते ना, आप ड्राई लैंड्स में वो यूज़ नहीं कर सकते, तो आपको वहीं यूज़ करना पड़ेगा जहाँ पे एश्योर्ड वाटर सप्लाई होगी। जैसे आपके Haryana, Punjab and western UP. Even in these area जो क्लास ऑफ बिग फार्मर्स हैं, they were benefited the most as they could spend money on irrigation, new seeds as well as on fertilizers and equipment. ठीक है, तो ये वही सारी चीज़ें यहाँ पे रिपीट हुई हैं जो हमने <clears throat> डिस्कस करी। They resorted to additional politics, agitational politics and indulged in a new form of farmers movement which formed part of a broader phenomena called the new social movements. ठीक है, तो क्या हुआ, इनको अब गवर्नमेंट से ज़्यादा बेनिफिट चाहिए थे, अब इनको इलेक्ट्रिसिटी, एमएसपीज, ठीक है, वो सारे सब्सिडाइज रेट पे फर्टिलाइजर्स वगैरह वो सारी चीज़ें चाहिए थी। तो यही हमने देखा, तो ये सारी पॉलिटिक्स, एजिटेशन पॉलिटिक्स एग्रीकल्चर में आ गई। Farmer movements in the form of new social movements सामने आ गई, न्यू सोशल मूवमेंट्स आ गए जिसमें वो कौन से होते हैं जिसमें हम अलग-अलग इश्यूज भी टैकल करते हैं, जैसे आपके एनवायरनमेंट के related, gender, globalisation related issues भी इसके साथ मर्ज करते हैं। ये न्यू सोशल मूवमेंट्स हमने पेपर ए में कवर किया है। While the Green Revolution solved the problem of food security to a considerable extent, it apparently had certain unforeseen fallouts as well. तो फिर से कुछ इसका ये है unforeseen fallouts जो हमने पीछे भी डिस्कस किए हैं, वही कंटिन्यू हुआ, हुआ होगा यहाँ पे भी। In post green revolution India, agriculture capital intensive बन गया एंड मार्केट ओरिएंटेड एक्टिविटी बन गई। ठीक है, क्योंकि इसमें पैसे ज़्यादा, इनपुट्स जो थे वो कॉस्टली थे एंड मार्केट ओरिएंटेड क्योंकि अब इसमें सिर्फ ज़्यादा प्रॉफिट्स पे ही ध्यान दिया गया। Fine. It also led to indebtedness at times. In Punjab there were around 900 farmer suicide. तो इनपुट्स महँगे हैं तो आप कहीं ना कहीं से पैसे लाओगे तो उससे क्या हो जाएगा, आप इंडेटनेस में जाओगे, ठीक है, उधारी करोगे, आप कर्जे में डूब जाओगे। एंड फाइनली इस वजह से हमने देखा 900 फार्मर सुसाइड कहाँ पे, पंजाब में 2017 टू 19। Introduction of high yielding varieties, उसने क्या किया इफेक्ट हमारे जो इंडिजिनस वैरायटीज ऑफ वीट और राइस थे उनको। हाई यील्डिंग वैरायटीज जो थे वो रिसोर्स इंसेंटिव थे, इंटेंसिव थे, दैट मीन्स उनमें हमें फर्टिलाइजर ज़्यादा लगते थे, ठीक है, पेस्टिसाइड ज़्यादा लगते थे, पानी ज़्यादा लगता था, मतलब रिसोर्सेज उनमें काफ़ी ज़्यादा खर्च होते थे। And drain soil nutrients also, जैसे मैंने कहा फर्टिलाइजर्स वगैरह सॉइल लीचन करते हैं, ग्राउंड वाटर में जाते हैं, पानी में जाते हैं। And took a toll on water table also, क्योंकि ग्राउंड वाटर इतना ज़्यादा एक्सट्रैक्ट करना पड़ता था हमें इरिगेशन के लिए, तो हमारे एनवायरनमेंट के लिए सारी चीज़ें अच्छी नहीं थी। The as a production arose in northern regions, जो सरप्लस है वो भी बढ़ गया, आपने प्रोडक्शन इतनी ज़्यादा की, कंजम्पशन भी की, उसके बाद आपका सरप्लस रह गया प्रॉफिट, तो जो फार्मर्स थे वो ज़्यादा प्राइसेस डिमांड करने लगे उन सरप्लस के लिए, दैट मीन्स प्राइस जो है वो इंस्टेबिलिटी वो बढ़ गई, मार्केट में आप प्राइस ज़्यादा मांगने लगे फार्मर्स। इसकी वजह से क्या हो गया, एमएसपी स्टार्ट हो गई फूड ग्रेन्स की, वो भी इंक्रीज हो गई, क्योंकि अब सिर्फ आप वही चीज़ें प्रोड्यूस करोगे जो आपको ज़्यादा प्राइसेस देंगे मार्केट में, ठीक है। एंड जो फूड ग्रेन जैसे राइस, वीट वगैरह है, तो वो उगाने से ही मना कर दें फार्मर्स, तो फिर कहाँ जाएँगे बाकी लोग, ठीक है। तो इस वजह से जो फार्मर्स हैं उनको एमएसपी दिया गया, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, कि आप वीट और राइस पे भी ध्यान दो, हम आपको उसके लिए एमएसपी प्रोवाइड करेंगे अगर मार्केट से आपको पैसे उसमें नहीं मिले, ठीक है। एमएसपी क्या है ये हमने स्टार्टिंग में देख लिया था।
कि हमने लास्ट लेक्चर में शायद डिस्कस करा था एमएसपी क्या होता है। It in turn led to an increase in emphasis on wheat and rice food grain and traditional nutritious crops like coarse grains and pulses were ignored. उसे एमएसपीज आपको मिला फूड ग्रेन्स में, तो जो कोर्स ग्रेन्स थे उनको फाइनली बाद में इग्नोर किया गया, तो मतलब डिसरप्ट हो गया सारा आपका जो क्रॉपिंग पैटर्न था in short. It also distorted cropping patterns as in states like Punjab, Haryana. और जब union of government of India ने इंट्रोड्यूस किया था 2020 में थ्री फार्म लेजिस्लेशन, इस पे काफ़ी प्रोटेस्ट हुए थे, ठीक है, जहाँ पे फार्मर को लगा था एमएसपी सिस्टम को जो है एबॉलिश किया जाएगा in the name of new agrarian reforms. तो ये सारे प्रोटेस्ट हमने देखे हैं जो फार्मर प्रोटेस्ट हुए थे, काफ़ी खतरनाक टाइम ये चले थे, ठीक है, इन तीन बिल्स को लाने के लिए। इंक्रीज फूड ग्रेन प्रोडक्शन जो थी didn't necessarily mean rise in nutritional status. तो क्या जो हम फूड ग्रेन्स की प्रोडक्टिविटी इंक्रीज करवा रहे हैं ग्रीन रेवोल्यूशन से, उसने हमारे न्यूट्रिशनल स्टेटस पे भी कोई इम्पैक्ट डाला? नहीं, उसका कुछ खास राइज हमने नहीं देखा। तो जिसका यहाँ पे आप डेटा वगैरह जो है ये आप खुद देखोगे। तो गवर्नमेंट ने क्या किया एड्रेस करने के लिए shortcomings of first green revolution, government ने लॉन्च किया other programs like white revolution for milk, pink revolution for meat based products to make agriculture development more inclusive. Government ने green revolution to eastern India लाने की भी कोशिश की, ठीक है। Water depleting resources, dry land farming जो है वो नेक्स्ट फोकस रहा for an alternative green revolution. Dry land farming हुआ एटलीस्ट जहाँ पे इरिगेशन फैसिलिटीज नहीं है या पानी कम है, वहाँ पे आप वैसे ही क्रॉप्स ग्रो करो जो उन कंडीशंस में सर्वाइव कर पाए, ठीक है। तो many institutions like international crop research institution, जिसको इक्रिसैट बोलते हैं शॉर्ट में, ठीक है, they are working to develop hardy crops for such area जहाँ पे ड्राई लैंड फार्मिंग होती है। New techniques like system of rice intensification, market assisted selection, archaeology etcetera, उनको यूज किया जा रहा है इंक्रीज करने के लिए agriculture productivity in every nook and corner of India as a tribute to green revolution. कि ग्रीन रेवोल्यूशन ने ऑलरेडी अपना काम किया, पॉजिटिव्स पे फोकस करो, गवर्नमेंट का ये कहने का मतलब है। अब जहाँ पे ये लैग कर रहा है वहाँ पे हम एक्स्ट्रा काम करेंगे, जैसे बाकी रेवोल्यूशंस की बात हुई या नई टेक्निक जो मैंने अभी आपको बताई राइस इंटेंसिफिकेशन की, मार्केट असिस्टेड सिलेक्शन की, आगे आर्ग्यू एग्रो इकोलॉजी की, ठीक है, इस पे भी गवर्नमेंट ने ध्यान दिया। राइस इंटेंसिफिकेशन क्या होता है, बेसिकली रिलेटेड टू योर आप, uh, increasing the productivity of rice cultivation. वो कैसे, जैसे हम प्लांटिंग टेक्निक्स, हम प्लांट्स कैसे लगाते हैं उसके, उसकी टेक्निक्स में थोड़ा चेंज करके कि कहीं पे उनकी स्पेसिंग वगैरह इंक्रीज कर दी, ठीक है, थोड़ा वाटर मैनेजमेंट पे ध्यान दे दिया जहाँ से हमारा प्रोडक्शन जो है राइस का वो इंक्रीज हो सके। मार्कर, अ, असिस्टेड सिलेक्शन में क्या होता है, ब्रीडिंग टेक्निक्स पे ध्यान जा-, दिया जाता है कि आप वैसे वाले ऑफस्प्रिंग्स प्रोड्यूस करने की कोशिश करो जो ड्रॉट रेजिस्टेंट होंगे, ठीक है, एंड आपके डिजीज रेजिस्टेंट होंगे।
डिजीज रेजिस्टेंट। तो बेसिकली जो ब्रीडिंग टेक्निक्स है उसको इन्हांस करने के लिए, एफिशिएंट बनाने के लिए, एग्रो इकोलॉजी होता है और सस्टेनेबल एग्रीकल्चर उस पर ध्यान देने के लिए ताकि एनवायरनमेंट पे कोई बुरा असर ना पड़े। तो ये सारी नई टेक्नोलॉजीज जो है इन पे काम हो रहा है ताकि जो एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी है वो हर जगह इंक्रीज हो जाए और जो फॉल आउट थे नेगेटिव से ग्रीन रेवोल्यूशन के उसको हम काउंटर कर सकें। तो ये सारी चीज़ें यहाँ एंड करते हैं। आई गेस लेक्चर लंबा हो गया। नेक्स्ट में हम नेक्स्ट टॉपिक देखेंगे। Till the time I upload next video, bye bye, take care, have a great day.